नमस्कार, मैं कमल आग्ने उत्तर प्रदेश के चुनाव पर दो मिनट आपसे बहुत ज़रूरी बात करने के लिए आया हूं। चुनाव के दो चरण संपन्न हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हिंदू वोटों में वो रुझान नहीं दिखा है जो दिखना चाहिए था। मतदान केंद्रों पर बड़े भाई का कुर्ता और छोटे भाई का पैजामा पहन करके लंबी लंबी जालीदार टोपी के साथ में लाइनें लगी हुई हैं और काली बोरी में लिपटी हुई महिलाएं हिजाब वाली, वो भी मतदान केंद्रों पर लगातार बटन दबाते जा रही हैं। मुझे एक घटना याद आती, जब मैं स्कूल जाता था तो शिक्षक पूछते थे इस देश की रक्षा कौन करेगा, तो हम बड़े गर्व से कहते थे हम करेंगे, हम करेंगे, हम करेंगे। वे पूछते थे कैसे करोगे, तो हम कहते थे तन से करेंगे, मन से करेंगे, धन से करेंगे। भाई साहब मन और तन तो छोड़ दो, मन और धन तो छोड़ दो भाई साहब, तन से रक्षा कर लो। सामने वाला मतदान केंद्र पर बटन पर उंगली किए जा रहा है और आप तक अभी तक घर से नहीं निकल पाए हैं। आप उंगली करना कब सीखेंगे महाराज? मतदान केंद्र पर जाइए और लगातार वोट कीजिए योगी जी के लिए। मैं कहने की कोशिश करता हूं, आपकी उंगली पर लगे हुई स्याही ही आपके आने वाले समय में बेवजह बहने वाले खून की रक्षा कर सकती है। इसलिए मैं कहने की कोशिश करता हूं, ये लड़ाई जो चुनाव की इस बार की है, ये लड़ाई अयोध्या का नाम फैजाबाद दोबारा ना हो इसकी लड़ाई है। ये लड़ाई प्रयागराज दोबारा इलाहाबाद ना हो जाए, ये इसकी लड़ाई है। ये लड़ाई ही तय करेगी आके कि सुल्तानपुर का नाम कुशभवनपुर होगा या आजमगढ़ का नाम आर्यनगढ़ होगा या नहीं होगा, ये तय करने की लड़ाई है। मैं कुछ पंक्तियां पढ़ने की कोशिश करता हूं। बार बार क्या योगी जैसा फिर कोई योद्धा आएगा? तुम ही परेशान होगे, योगी का कुछ ना जाएगा। उदासीनता की ये गठरी बोलो कहां उतारोगे? हार गया योगी तो हिंदू तुम सब खुद ही हारोगे। मैं जामवंत सा आया हूं, तुम भी खुद को हनुमान करो। मैं जामवंत सा आया हूं, तुम भी खुद को हनुमान करो। मतदान करो, मतदान करो, मतदान करो, मतदान करो। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर हम 300 सीटों के साथ में योगी जी को दोबारा मुख्यमंत्री बनाते हैं तो पूरे देश की राजनीति हिंदू एजेंडे पर ही चलेगी। अगर आप उन्हें 202 सीटों के साथ केवल बहुमत से बनाते हैं तो इसका संदेश जाएगा कि हिंदू अभी जातियों में टूट सकता है, उसे तोड़ने के लिए देशद्रोही शक्तियां वापस से लग जाएंगी। लेकिन अगर योगी जी के चुनाव में कुछ ऊंच नीच होती है तो इसके जिम्मेदार सिर्फ आप होंगे, योगी जी का कुछ नहीं जाएगा। वो वापस उन्हें जहां जाना है वो अपने आप अपना जीवन चला लेंगे, वो सन्यासी हैं, लेकिन आपका ही नुकसान होगा। और यह तय हो जाएगा, अगर योगी जी की हार होती है तो यह तय हो जाएगा कि इस देश में हिंदू राजनीति का भविष्य नहीं होगा और कोई भी देश में हिम्मत नहीं करेगा कि हिंदुत्व की राजनीति कर सके। इसलिए मैं जो फेसबुक ट्विटर के योद्धा बैठे हुए हैं सोशल मीडिया के, उन सोशल मीडिया के योद्धाओं से कहना चाहता हूं कि देश नहीं बचता है केवल भारत की जय गाने से, देश नहीं बचता है केवल घर बैठे चिल्लाने से। वीर बंधुओं, लोकतंत्र में वोट कराना पड़ता है, धर्म बचाने के खातिर सत्ता में आना पड़ता है। इसलिए वीर हिंदुओं उठो, अब गद्दारों पर चोट करो। इसलिए वीर हिंदुओं उठो, अब गद्दारों पर चोट करो। बाहर निकलो अपने घर से, योगी जी को वोट करो। बाहर निकलो अपने घर से, योगी जी को वोट करो।
ये आपका कर्तव्य है, ये हमारा कर्तव्य है, इसे निभाइए। और एक बार मेरे साथ बोलिए जय सिया राम, भारत माता की जय, वंदे मातरम, हर हर महादेव।